हम देख रहे हैं Daily market review. निफ्टी और बैंक निफ्टी का परफॉर्मेंस क्या रहा आज के दिन और क्या हो सकता है कल के दिन, वो हम समझने की कोशिश करेंगे टेक्निकल चार्ट की हेल्प से। नमस्कार, मैं अजीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। अगर देखें तो आज मॉर्निंग में निफ्टी में गैप अप ओपनिंग थी। कल की अगर क्लोजिंग देखें तो वो थी 15,301 और आज की जो ओपनिंग थी वो थी 15,323। तो 22 पॉइंट आज मॉर्निंग में गैप अप ओपनिंग के साथ खुला निफ्टी, मतलब स्ट्रेंथ के साथ खुला। और ये देख सकते हैं कि उसके बाद थोड़ी सी डाउनफॉल देखने के लिए मिला और एक हायर लो वापस स्टैब्लिश करता हुआ ऊपर चला गया। एक ट्रेंड लाइन बहुत ही बेहतरीन तरीके से हम लोग ट्रेंड लाइन बना सकते हैं, ये आप चेक कर सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से। जिस तरीके से ये प्रॉपरली चल रहा है निफ्टी, आप एक प्रॉपरली ट्रेंड लाइन बना सकते हैं कि किस तरीके से निफ्टी अपने आप को सपोर्ट लेते हुए अपने ही ट्रेंड लाइन का कंटिन्यू ऊपर चला जा रहा है, ये चेक कर सकते हैं। जब भी ये ब्रेक हो आप ये देख सकते हैं कि हम यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस तरह से ब्रेक हुआ, फिर बाद में क्लोजिंग उस ट्रेंड लाइन के ऊपर दी और वापस अप ट्रेंडिंग हो गया। तो ये बहुत ही अप ट्रेंडिंग मूव कर रहा है निफ्टी और ऐसा लगता है कि ये जल्द से जल्द अपने लाइफ टाइम हाई को ब्रेक करेगा। लाइफ टाइम हाई कितना है अगर हम लोग चेक करें तो ये लाइफ टाइम हाई जो है वो है 15,431 और आज की जो क्लोजिंग है वो है 15,331। तो ज़्यादा दूर नहीं है, यहाँ से सिर्फ 90-94 पॉइंट्स ही दूर रह गया है। अगर डेली चार्ट्स में हम लोग देखें तो डेली चार्ट्स में प्रॉपरली अप ट्रेंडिंग है, डोजी टाइप का कैंडल प्रिंट किया है, अप ट्रेंडिंग रहा, फिर थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर देखने मिला, प्रॉफिट बुकिंग देखने के लिए हमको मिली निफ्टी में। वीकली चार्ट्स पे प्रॉपरली अप ट्रेंडिंग है, हमने बहुत बार यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके आपको समझाने की कोशिश की है कि किस तरीके से ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेते हुए, अगर आपको ट्रेंड लाइन समझ में नहीं आती ज़रूर आप हमारा वीडियोस देखिए ट्रेंड लाइन का, इसका वीडियो का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, तो उससे आप देख सकते हैं कि ट्रेंड लाइन किस तरीके से फॉलो करते हैं, कैसे बनाते हैं और किस तरीके से ट्रेंड लाइन के उस पर ट्रेड लेते हैं हम लोग ट्रेंड लाइन के हेल्प से। अगर मंथली के बेसिस पे देखें तो मंथली बेसिस पे इस मंथ में निफ्टी 4.83% 706 पॉइंट प्लस है, जो कि बहुत ही स्ट्रेंथ दिख रहा है निफ्टी में। बैंक निफ्टी में देखें तो बैंक निफ्टी में आज के दिन हमको अगर हम लोग कंपेयर करें, कल की जो क्लोजिंग थी वो थी 34,684 और आज की जो ओपनिंग थी वो थी 34,664। तो गैप डाउन था और गैप डाउन के बाद ये चेक कर सकते हैं कि किस तरीके से एक ही रेंज में घूम रहा है निफ्टी। अगर हम लोग ये चार ट्रेडिंग सेशन देखें तो अगर छोटा टाइम फ्रेम देखेंगे तो आप ये देख सकते हैं इस कैसे किस तरीके से एक ट्रेडिंग जोन में ट्रेड कर रहा है और एक ब्रेकआउट के नज़दीक में ट्रेड करता हुआ हमको दिख रहा है। यहाँ पे चेक करें सही से, अगर हम लोग एक जिस तरीके से हम लोग हमेशा स्टडी करते हैं, एक लो बनाया, higher higher high, higher low, higher high, वापस हायर लो बनाया, वापस एक हाई बनाया है आज। ये देख सकते हैं कि ये जो लो इस हाई को ब्रेक किया है बैंक निफ्टी ने, तो एक पॉजिटिव स्ट्रेंथ हमको देखने के लिए मिलता है। आज जो बैंक निफ्टी वो 410 पॉइंट ऊपर थी, जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट किया है आज स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने, जो बहुत ही एग्रेसिव आज रहा और बहुत तेज़ी से आगे बढ़ा। यहाँ पे अगर हम लोग चेक करें तो एक बुलिश कैंडल दिखता है प्रॉपरली हमको बैंक निफ्टी में, और बैंक निफ्टी में ऐसा लगता है कि काफ़ी स्ट्रेंथ है और बैंक निफ्टी आने वाले टाइम में thirty six thousand five hundred हो जाएगा जिस तरीके से बैंक निफ्टी का परफॉर्मेंस हमको दिखता है। यहाँ पे चेक करें तो इस वीक में अभी तक one four one point four one percent plus है, फोर एटी एट पॉइंट हम लोग यहाँ पे चेक कर रहे हैं। बैंक निफ्टी अगर मंथली बेसिस पे देखें तो मंथली बेसिस पे इस मंथ में सात परसेंट प्लस है बैंक निफ्टी। ई एम एस पे देखें तो एक घंटे एक घंटे के आर्ली कैंडल्स पे क्या कर रहा है निफ्टी वो समझने की कोशिश करेंगे, कौन कौन से ई एम एस के ऊपर है और किस तरीके का परफॉर्मेंस आगे हो सकता है निफ्टी का, वो भी हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे चेक करें तो निफ्टी का जो स्ट्रेंथ है वो बैंक निफ्टी से ज़्यादा है, मगर बैंक निफ्टी ने आज के दिन ज़्यादा ट्रेड बेहतर तरीके से रिकवरी की है और बाउंस बैक किया है। यहाँ पे देखें तो हायर लो स्टैब्लिश करता हुआ दिख रहा है, properly fifty M A two hundred E M A के ऊपर ट्रेड कर रहा है। डेली चार्ट्स में भी प्रॉपरली अप ट्रेंडिंग है, पाँच दिन के Moving Average के ऊपर ट्रेड कर रहा है। वीकली में भी प्रॉपरली अप ट्रेंडिंग है और मंथली में भी प्रॉपरली अप ट्रेंडिंग है, ई एम एस के ऊपर है। अगर हम लोग बैंक निफ्टी की बात करें इसमें कि बैंक निफ्टी क्या कर रहा है, तो यहाँ पे हम लोग ये चेक कर सकते हैं कि बैंक निफ्टी भी आज के दिन एक हायर लो स्टैब्लिश करते हुए प्रॉपरली अप ट्रेंडिंग है, सब ई एम एस के ऊपर ट्रेड कर रहा है। डेली कैंडल में देखें तो डेली कैंडल में प्रॉपरली फाइव ई एम ए के ऊपर ट्रेड कर रहा है। और उसी तरीके से हम लोग वीकली कैंडल्स पे देखें तो वीकली कैंडल्स भी प्रॉपरली अप ट्रेंडिंग है और मंथली कैंडल पे भी प्रॉपरली अप ट्रेंडिंग है। उसी तरीके से अगर हम लोग एन एस ई की साइड पे अगर आज जाएँ और समझने की कोशिश करें कि क्या रहा आज एन एस ई में, कौन कौन से शेयर्स में स्ट्रेंथ दिखा, कौन कौन से शेयर्स में वीकनेस रही, कौन कौन से शेयर्स ज़्यादा एग्रेसिव रहे, तो हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। वैसे हम लोग देखें तो एस बी आई को सब लोग बाइंग रेटिंग दे रहे हैं और एस बी आई बहुत बेहतरीन तरीके से आगे की जर्नी तय कर रहा है। हम हम लोग अपने Telegram चैनल का भी लिंक आपको दे देंगे वीडियोस में, तो आप अगर हमारा Telegram चैनल ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप वो ज्वाइन कर सकते हैं। उस पर आपको लेटेस्ट अपडेट मार्केट से रिलेटेड आपको हर मॉर्निंग में मिलते हैं। यहाँ पे देखें तो थर्टी फोर कंपनीज आज प्लस रही, सोलह कंपनियां माइनस रही, थर्टी सिक्स पॉइंट प्लस रहा निफ्टी ज़ीरो पॉइंट टू फोर परसेंट। बढ़ने वाले शेयर्स में Shree cement, state bank of India, Bajaj auto, Kotak bank और एक्सिस बैंक रहे। गिरने वाले शेयर्स में H D F C, Bajaj finance, I O C, O N G C और एन टी पी सी रहे। मोस्ट एक्टिव शेयर्स अगर देखें तो Adani, Adani Transnet, E T G L, H D F C, S B I में सबसे ज़्यादा वैल्यू की ट्रेड हुई। क्वांटिटी ट्रेडेड अगर कहें तो P N B, Yes bank, भेल, आइडिया और बैंक ऑफ बड़ौदा में सबसे ज़्यादा क्वांटिटी ट्रेड हुई। अगर एफ आई एस की अगर हम लोग बात करें कि एफ आई एस ने नेट कैश में क्या बाइंग की है आज, तो हम लोग एन एस ई की साइट पे जाके चेक कर सकते हैं। ये कल का ही डेटा है, अभी तक आज का डेटा आया नहीं है। तो कल का अगर डेटा देखें तो टू फोर्टी वन करोड़ का बाइंग किया था कैश में, तो कह सकते हैं कि न्यूट्रल है, ना वो बाइंग देख रहे हैं ना सेलिंग देख रहे हैं, ऐसा हम लोग समझ सकते हैं एफ आई एस के Investment को देख के। अगर हम आपको थोड़ा सा भी stock market के बारे में अपडेट कर पा रहे हैं, कुछ बता पा रहे हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, जरूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार, धन्यवाद।